Hello friends, welcome back to my channel. तो आज है सेवन जुलाई और आज ही हम लोगों को यहाँ से निकलना है। आज कटरा में हमारा आखिरी दिन है, तो हम लोग इस टाइम आए हुए हैं मार्केट। अभी टाइम हो रहा है मॉर्निंग का, ग्यारह बजे के समथिंग टाइम हो रहा होगा। तो हम लोगों ने सोचा चलो आखिरी बार मार्केट हो लेते हैं और कुछ लेना हो वो भी ले लेंगे। अखरोट वगैरह अभी हमने नहीं लिए हैं तो वो हमें लेना है, और भी कुछ छोटा मोटा सामान प्रसाद वगैरह हमने सोचा चलो ले लेते हैं, क्योंकि फिर तो यहाँ आना नहीं होगा। और हम यहाँ से दिन में निकल जाएंगे क्योंकि हमारी जो ट्रेन है Jammu से है और वो नाइट की है साढ़े नौ बजे की, तो हम लोग दिन में ही यहाँ से निकल जाएंगे। इसीलिए हम लोग रेडी होकर आ चुके हैं। और जो पैकिंग करनी थी सारी, क्योंकि पैकिंग तो ओपन हो ही जाती है, हम ये कपड़े निकालते हैं, वो बहुत सामान इधर उधर था तो सारा मैंने पैक करके रख दिया था। पैक सारे पैक हैं, उनको लॉक भी कर दिया है और वो अभी हम लेकर नहीं आए हैं, वो अभी होटल में ही रखे हुए हैं क्योंकि मार्केट में कहाँ लेकर घूमते, तो वो वहीं जमा है हमारे होटल में। बस अब हम यहाँ से जो भी हमें शॉपिंग करनी है वो सब हम कर लेंगे और लंच करके सीधे यहाँ से निकल जाएंगे। एक दो घंटे तो लग ही जाएंगे मार्केट में हमको, तो बस यहाँ से लंच करेंगे और उसके बाद सीधे अपना सामान जो है उठाएंगे, हम होटल से ले लेंगे और उसके बाद बस बस स्टैंड जाएंगे, वहीं से बस लेकर Jammu पहुँचेंगे। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को यहाँ की मार्केट भी दिखा रही हूँ, इससे पहले भी दिखा चुकी हूँ, लेकिन आज लास्ट टाइम हम लोग यहाँ आए हैं तो मैंने सोचा चलो शूट कर लेती हूँ। वैसे अभी हम जितने दिन यहाँ रहे हैं मार्केट में घूमे ही हैं, क्योंकि लंच और डिनर करने के लिए तो हमें मार्केट ही आना पड़ता था। तो बस अब ये हमारा आखिरी दिन है और हम लोगों को आखिरी बार ही ये सब देखने को मिल रहा है और बस हम लोग यहाँ से चले जाएंगे तो ये सब सिर्फ हम याद करेंगे। अभी हम लोग आए हुए हैं एक अखरोट की शॉप पर और यहाँ पर काफ़ी वैरायटी में अखरोट अवेलेबल रहते हैं। किसी ने मुझसे पूछा भी था कि यहाँ पर कौन-कौन से ड्राई फ्रूट मिलते हैं, तो यहाँ पर अखरोट और बादाम आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे। अखरोट तो हर शॉप पर मिलेंगे आपको। और इनकी जो रेंज है मैं ऐसे नहीं बता सकती क्योंकि यहाँ पर लो रेंज से हाई रेंज तक हर तरह के अखरोट अवेलेबल हैं और सारी शॉप पर अलग-अलग रेट के रहते हैं। तो आपको जैसे लेना है वो आपकी चॉइस है। अगर आप ज़्यादा अच्छे लेना चाहते हैं तो रेंज हाई हो जाएगी।
और काजू यहाँ पर बहुत कम मिलते हैं, मैंने एक आधी शॉप पर देखे हों तो देखे हों। वैसे यहाँ पर बस सबसे ज़्यादा अखरोट और बादाम मिलते हैं और किशमिश मिल जाएगी आपको, छुहारे मिल जाएंगे। तो ये ड्राई फ्रूट यहाँ पर ज़्यादा मिलते हैं। तो बस मेरे हस्बैंड अभी यहाँ से ले रहे हैं अखरोट।
भैया ने कितना बोला था? भैया ने बोला ही नहीं। कितना है ये? कितना ग्राम है? दो किलो दे दो। हमारे यहाँ हजार।
हम लोगों ने शॉपिंग कर ली है। उसके बाद आए हुए हैं एक रेस्टोरेंट पर, यहाँ हम लंच करेंगे। तो बस हम लोगों ने लंच ऑर्डर कर दिया है और उसी का वेट कर रहे हैं। हमने यहाँ पर दो थाली ऑर्डर की हैं, तो ये आ चुकी हैं। ये आप देख सकते हैं, ये एक थाली है और ये एक और थाली है। तो हम लोग बस अभी लंच एंजॉय करेंगे, उसके बाद जाएंगे सीधा अपना सामान लेने के लिए, फिर जाएंगे बस स्टैंड और वहाँ से Jammu के लिए बस लेंगे। और मुझसे कुछ लोगों ने पूछा है कि शिवखोरी के लिए बस कहाँ से मिलती है, तो वो आपको आराम से बस स्टैंड पर मिल जाएगी। और बस स्टैंड जो है मार्केट के पास में ही बना हुआ है, दो मिनट का भी रास्ता नहीं है। और ये जो मार्केट मैंने आपको दिखाई है, यहीं पास में ही मार्केट बनी हुई है, वहीं बस स्टैंड बना हुआ है। और मार्केट के अंदर से ही माता रानी के दरबार के लिए रास्ता जाती है, जहाँ से हमें चढ़ाई करनी होती है, वो यहीं से गया हुआ है। तो हमने यहीं पास में होटल ली है, हमने ज़्यादा दूर नहीं ली। तो आप लोग शिवखोरी जाने के लिए आराम से बस वहाँ से ले सकते हैं। वहाँ पर एजेंट रहते हैं, तो आपको उनसे पूछ लेना है और अपना टिकट ले लेना है और आराम से आप लोग दर्शन के लिए जा सकते हैं।
एक बार फ़ोन मिला दे एक, एक फ़ोन मिला दे नहीं तो।
सिम बंद है आंटी? बंद हो जाती है ना Jammu में।
हाँ यहाँ बंद है।
हाँ बस मोबाइल चालू है, सिम बंद है।
मेरे मोबाइल में
हम भी एसटीडी से लगा के आए अभी बाहर से।
बस में है। अच्छा बस में ही है मेरो करे नहीं
नहीं तो वो आपका ही बंद हो गया होगा, सिम बंद।
बंद है बंद है।
हाँ हमने दो बार लगाया घर वालों को तो बाहर से ही लगाया।
तो हम लोग अभी आए हुए हैं यहाँ पर अपना सामान लेने के लिए। तो मेरे हस्बैंड अभी कर रहे हैं चेकआउट और बस हम यहाँ से सामान लेंगे और मैं आप लोगों को हाई भी कर रही हूँ यहाँ पर। तो हम लोगों ने बस ले ली है बस स्टैंड से और अब सीधे जा रहे हैं Jammu. तो बस यहाँ के ये जो नज़ारे हैं वही सब आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ और इन्जॉय कीजिए।
अभी हम लोग आए हुए हैं Jammu के एक मॉल घूमने के लिए, तो इसका नाम है वेव मॉल। तो हमने सोचा चलो चलते हैं, क्योंकि अभी जो टाइम हो रहा है वो चार बज रहे हैं और हमारी ट्रेन नाइट की है, तो हमने सोचा क्या करेंगे, अभी काफ़ी टाइम है तो यहाँ पर ही घूम आते हैं Jammu में। वैसे यहाँ पर जो है रघुनाथ जी का मंदिर भी बना हुआ है, तो वो हम लोग नहीं गए घूमने के लिए, देखने के लिए, क्योंकि जितनी बार मैं आई हूँ Jammu, हर बार ही आए हैं। जब भी हम कटरा आए हैं वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए तो हमेशा आई हूँ, फोर्थ टाइम है ये मेरा, तो तीन बार आई हूँ इससे पहले, तो हमेशा उस मंदिर में गई हूँ, तो इसीलिए इस बार हम नहीं गए। हमने सोचा चलो कोई नई जगह चलते हैं देखने के लिए, घूमने के लिए। तो इस मॉल के बारे में सुना, तो बस यहाँ पर हम लोग आए हुए हैं। और ये मैं यहाँ पर बाहर का सीन आप लोगों को दिखा रही हूँ, क्योंकि मैं भी फ़र्स्ट टाइम I हूँ, मुझे भी कोई नॉलेज नहीं है। जो लोग यहाँ के होंगे तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कि आप लोग Jammu से हैं और आप लोगों को तो पता ही होगा यहाँ के बारे में। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी बड़ा मॉल था ये। हमारे यहाँ भी बने हुए हैं, लेकिन यहाँ पर अलग था, सब जगह के अलग-अलग रहते हैं थोड़ा। तो बस ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ थोड़ा पूरा व्यू। और काफ़ी सारी शॉप बनी हुई थी और बस यही सब है जो कि सब जगह होता है। मॉल तो वैसे सेम ही होते हैं, शॉप वगैरह होती हैं। और नीचे ये कुछ खाने पीने के स्टॉल लगे हुए हैं। और यहाँ पर जो है एक प्रोग्राम भी हो रहा था नीचे, कोई बच्चों के स्कूल का कोई फंक्शन हो रहा था और वहाँ पर जो है पेंटिंग की कंपटीशन था, और काफ़ी बच्चे वहाँ पर पेंटिंग कर रहे थे। तो हम लोगों ने भी थोड़ा देखा वहाँ पर, काफ़ी अच्छा लग रहा था और काफ़ी पेरेंट्स आए थे अपने बच्चों को लेकर। तो यहाँ पर ये इस तरह से कोई प्रोग्राम चल रहा था। अब इतनी नॉलेज नहीं है क्योंकि हम लोग यहाँ के तो नहीं थे, लेकिन पेंटिंग कंपटीशन था, बच्चे काफ़ी सुंदर सुंदर सी पेंटिंग बना रहे थे। हम लोगों ने नीचे जाकर देखा था और अभी हम लोग ऊपर से ही देख रहे हैं, अभी प्रोग्राम स्टार्ट नहीं हुआ है। छोटे-छोटे बच्चे थे तो काफ़ी सुंदर सुंदर पेंटिंग बना रहे थे। तो बस अभी हम लोग ऊपर से ही देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, कैसा हो रहा है, और बस एंजॉय किया हमने। तो आप लोग भी बने रहिए मेरे साथ।
हम लोग यहाँ पर कुछ सामान वगैरह देख रहे हैं और आप देख सकते हैं कितने सुंदर सुंदर से आइटम हैं, लेकिन मैंने यहाँ से शॉपिंग नहीं की ज़्यादा, क्योंकि यहाँ के जो आइटम थे मुझे कॉस्टली लगे कंपैरिजन ग्वालियर के। हमारे यहाँ कम रेंज में मिल जाते हैं यही आइटम, तो मैंने इसीलिए ज़्यादा शॉपिंग नहीं की, क्योंकि जब हमारी सिटी में हमको कम रेंज में मिल रहा है तो मैं यहाँ से कॉस्टली क्यों ख़रीदूँगी, इसलिए मैंने ज़्यादा कुछ नहीं लिया। और हम लोग फूड कोर्ट गए थे, यहाँ पर ऊपर बना हुआ है, तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ थी, इतने ज़्यादा लोग थे, ऐसा लग रहा था कि सारे Jammu के जो लोग हैं वो यहीं आ गए हैं खाने के लिए। तो एक भी सीट खाली नहीं थी, सारी सीट बुक थी। तो हमें पता नहीं कितने टाइम खड़े रहना पड़ता और काफ़ी लोग ऑलरेडी खड़े हुए थे, तो आधे घंटे वेट करना पड़ता, एक घंटे वेट करना पड़ता, कुछ भी नहीं पता। सारे स्टॉल में काफ़ी भीड़ थी और चेयर मैं बोल रही हूँ कि एक भी खाली नहीं थी बैठने के लिए। हम लोगों को पिज़्ज़ा खाना था, लेकिन इतना भीड़ देखकर हम वापस आ गए। ऑलरेडी काफ़ी लोग भी खड़े हुए थे। मैंने वहाँ की बिल्कुल भी वीडियो शूट नहीं की, अगर की होती तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करती। और नीचे ही यहाँ पर एक स्टॉल लगा हुआ था खाने पीने का, तो हम लोगों ने यहीं पर कुछ खाया पिया और उसके बाद चले गए, क्योंकि टाइम भी हो रहा था और हम लोगों को जो है थोड़ा Jammu वगैरह भी घूमना था। हमने सोचा था Jammu में भी हम लोग थोड़ा बहुत घूम लेंगे और हमको जो है डिनर भी यहीं करना था, क्योंकि नाइट की ट्रेन है। तो हमने सोचा खाना खाकर ही हम लोग जाएंगे ट्रेन में, फिर तो हमको नाइट में सोना ही है और पैक करके ले जाना तो बेकार है। तो हम लोगों ने जो है बस Jammu वगैरह घूम लिया है थोड़ा बहुत। उसके बाद हम आए हुए हैं एक रेस्टोरेंट में और यहाँ पर बैठे हुए हैं, हमने ऑर्डर कर दिया है। तो जब हमारा खाना आ जाएगा उसके बाद हम लोग डिनर करेंगे और उसके बाद सीधे जाएंगे रेलवे स्टेशन।
डिनर करने के बाद हम लोग आ चुके हैं Jammu रेलवे स्टेशन और यहीं का जो थोड़ा बहुत नज़ारा है वो मैं दिखा रही हूँ, क्योंकि मेरी एक व्यूअर्स ने मुझसे बोला था, मुझे उनका नाम नहीं याद, कि जब भी आप Jammu जाएं तो वहाँ की वीडियो ज़रूर बनाइएगा, उनको अच्छा लगेगा। तो इसीलिए मैंने सिर्फ उन्हीं के लिए यहाँ पर ये जो वीडियो शूट कर रही हूँ वो दिखा रही हूँ। तो ये रेलवे स्टेशन लिखा हुआ है Jammu तवी, आप देख ही सकते हैं। और बस अब हम लोग जाएंगे अंदर और वेट करेंगे, अभी हमारी ट्रेन आने में आधा घंटा है। बहुत गर्मी है। तो फ्रेंड्स, अपने इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करना चाहूँगी। और Jammu कटरा में हमारा ये आखिरी दिन था। अब इसके बाद जो भी ब्लॉग आएगा वो आप लोगों को ग्वालियर का मिलेगा। अब मैं आप लोगों से सीधे ग्वालियर में मिलूँगी। और Jammu में बहुत ज़्यादा गर्मी थी, कटरा में तो गर्मी थी लेकिन कटरा से ज़्यादा Jammu में गर्मी थी। हमेशा यहाँ पर काफ़ी गर्मी रहती है जब भी हम लोग आए हैं। तो चलिए मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching, good night.